साई की बात। बच्चे, तेरे खुशियों के दरवाजे खुल रहे हैं मेरे बच्चे। धीरे धीरे कर कर तेरे जीवन में खुशियाँ आना शुरू हो रही हैं मेरे बच्चे। अब तेरे जीवन में खुशियाँ आएँगी मेरे बच्चे। तुमने जो अब मेरी भक्ति की ओर कदम रख दिया है ना तो अब ढेर सारी खुशियाँ तेरे जीवन में आने वाली हैं। बहुत सारी खुशियाँ आएँगी, क्योंकि तुमने मुझे चुना। इस दुनिया में ना मेरे बच्चे, हर इंसान के पास में दो विकल्प होते हैं। एक विकल्प वो जो इस दुनिया को चुने, जो इस कलयुग के पहर को देखे कि इस कलयुग में क्या है, इस कलयुग के सुख को चुने और दूसरा मेरी भक्ति को चुने। लेकिन तुमने तो मेरी भक्ति को चुन लिया तो बस अब सब कुछ तुम्हारा है। जो मेरा है ना, वो सब तुम्हारा हो चुका है मेरे बच्चे, और तुम ना मेरे बहुत बहुत प्यारे बच्चे बन चुके हो। तुम्हारे लिए सारे दरवाजे खोल दिए हैं मैंने। और तुम क्या सोचते हो मेरे बच्चे कि अगर तुम एक लोटा गंगा जल लाकर मुझे स्नान कराओगे तो तुम्हें ज़्यादा पुण्य मिलेगा? ऐसा कुछ नहीं है मेरे बच्चे। अगर तुम अपने घर का साधारण जल लेकर भी मुझे स्नान कराओगे ना तो वही गंगा जल बन जाएगा। तुम कर कर देखो और उसी जल को तुम अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हो। तुम अपनी दवाइयों के साथ इस्तेमाल कर सकते हो, अपने घर में छिड़क सकते हो। इससे पता है क्या होगा? तुम्हारे घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाएगी, बल्कि मैं तो कहूँ कोसों दूर भाग जाएगी, दूर दूर तक नहीं टिकेगी। तुम देखना मेरे बच्चे। और सुनो, कहीं एक बार तुम्हारे हाथ में लग गई थी और उसमें सूजन आ गई है मेरे बच्चे, बहुत सूज रहा है तुम्हारा हाथ। जाकर डॉक्टर को दिखाओ। इस तरह से हलगर्जी लापरवाही बिल्कुल भी मत करो, क्योंकि ना मेरे बच्चे जैसे जैसे वो जख्म बढ़ता जाएगा ना मेरे बच्चे, तुम्हें उतनी तकलीफ होगी, तुम्हें उतना दर्द होगा। इस बात को समझो, लापरवाही बिल्कुल मत करो और जाकर दिखा कर आओ अपने आप को। और सुनो, अपनी तुलना ना हर किसी से मत किया करो मेरे बच्चे, क्योंकि तुम जिसकी ज़िंदगी से अपनी ज़िंदगी को तुलना करने की कोशिश करते हो ना मेरे बच्चे, तो इसमें तुम गलत हो। सुनो मेरी बात को, वो जो इंसान है उसके वो अपने कर्म है, उसकी अपनी ज़िंदगी है, और जो ये तुम्हारे कर्म है ना, ये तुम्हारी ज़िंदगी है। इस बात को तुम्हें समझना होगा। तो तुम उनकी ज़िंदगी से अपनी ज़िंदगी को अगर तुलना करोगे तो तुम खुद ही परेशान रहोगे ना, खुद ही परेशान हो जाओगे, फिर तुम रोते हो मेरे आगे। ऐसा मत किया करो। देखो, सबकी ज़िंदगी अलग है, सबको मैं अपने अपने तरीके से उनके कर्मों के हिसाब से उन्हें फल मिलता है और उसी के हिसाब से ना उनकी ज़िंदगी में चीज़ें आती हैं। तो उनकी ज़िंदगी से अपनी ज़िंदगी की तुलना करना बिल्कुल बंद कर दो। और सुनो, तुम मेरे दर्शन चाहते हो ना, तो दर्शन देने को तैयार हूँ मैं, बिल्कुल तैयार हूँ, लेकिन अपने अंदर की जो विश्वास है ना, उसे जागृत तो करो मेरे बच्चे। तुम्हारे मन में है शक मुझे लेकर कि साईं है या नहीं है, तो फिर जब शक करते हो तो फिर दर्शन की उम्मीद कैसे रख सकते हो मुझसे? हाँ, अगर दर्शन चाहते हो तो पूर्ण विश्वास भी रखो। अगर अपने साईं पर पूर्णतः विश्वास रखोगे ना तो मैं सच कहता हूँ तुम्हें कहने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और मैं तुम्हें दर्शन देने आ जाऊँगा। मैं सच कहता हूँ मेरे बच्चे, मैं आ जाऊँगा। और सुनो, मुझे पता है तुम्हें वहाँ से और यहाँ तक आने में ना बहुत दिक्कत हुई, तुम्हें कोहरे की वजह से बहुत परेशानी हुई, तुम डर रहे थे, तुमने मेरा नाम लिया और देखा ना कि किस तरीके से मैं तुम्हें वहाँ से यहाँ बिल्कुल सुरक्षित लेकर आया। अगर तुम मुझ पर भरोसा करते हो ना तो पूर्णतः भरोसा किया करो, विश्वास रखा करो। जब तुम मेरा नाम जाप कर लेते हो ना, मुझे एक बार बोल देते हो तो बस सारी ज़िम्मेदारी मेरी बन जाती है। उसके बाद तुम्हारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती, सारी ज़िम्मेदारी मेरी होती है, तुम्हारे साईं की ज़िम्मेदारी। तो बिल्कुल ना परेशान मत हुआ करो। और सुनो, जो तुम्हारी ज़िंदगी में चल रहा है ना मेरे बच्चे, उसके लिए हिम्मत रखो। देखो, मुझे पता है कि अभी इस वक्त कोई नहीं तुम्हारा साथ देने वाला, तुम्हें समझने वाला, तुम्हारी बातों को सही तरीके से समझने वाला कहूँ तो, क्योंकि क्या है ना, कई लोग ना तुम्हें गलत समझ रहे हैं, क्योंकि तुम अपने नज़रिए से, अपने तरीके से बिल्कुल सही हो, लेकिन सामने वाला का नज़रिया अलग है। वो तुम्हें नहीं समझ पा रहे हैं कि तुम उनको क्या बताना चाह रहे हो, क्या करना चाह रहे हो। तो अभी जाने दो, जब सामने वाला ना समझे ना तो उसे जाने देना चाहिए। और जो तुम्हारी परिस्थिति है ना, उसे मैं सही कर दूंगा, तुम बिल्कुल चिंता मत करो। तुम्हारी परिस्थिति को मैं बिल्कुल सही जगह पर, सही दिशा में ले आऊँगा, बिल्कुल चिंता मत किया करो। और वो मेरे बच्चे बहुत बहुत खुशनसीब है जिनके ऊपर ना मेरी विशेष कृपा है। जानते हो कैसे? वो मेरे बच्चे इतने प्यारे हैं ना कि अगर उनके सामने कोई भूखा, कोई ज़रूरतमंद आ जाए ना, तो वो अपनी थाली को भी, अपने डब्बे को भी ना उनके आगे रख देते हैं। इतना प्यार, इतना विश्वास, मुझे तो कभी-कभी इतना लगता है ना मेरे बच्चे कि मैं ज़िंदगी भर तेरा ऋणी रहूँगा मेरे बच्चे, ज़िंदगी भर। इतना प्यार करते हो तुम मुझसे, हर एक चीज़ तुमने मुझ पर सौंप रखी है, हर एक चीज़। इतना भरोसा है तुम्हें अपने साईं पर, इतना भरोसा करते हो, यही तुम्हारा भरोसा ना मुझे बहुत प्यार दिलाता है तुमसे, बहुत प्यार। और यही तुम्हारा प्यार ना आशीर्वाद बनकर तुम्हारे पास पहुंचता है, क्योंकि मेरा आशीर्वाद ना उन्हीं बच्चों को मिलता है जो मुझसे प्रेम करता है। और जिसने प्रेम किया है ना, जिसने भक्ति से प्रेम किया है, उसे ही मैं मिला हूँ मेरे बच्चे, उसके पास ही मैं गया हूँ। और सुनो, तस्वीर तो बहुत है तुम्हारे पास में, बहुत सारी तस्वीर है मेरी, लेकिन एक ऐसी तस्वीर है जहाँ तुम्हें ये लगता है कि तुम्हारा साईं वहाँ पर साक्षात है और वहाँ मैं तुम्हें बात भी करता हूँ, तुमसे बहुत सारी बातें करता हूँ, लगता है ना। और सुनो, तुम्हारी जो निराशा का कारण है ना, उन सारी निराशाओं को दूर करने वाला हूँ मैं बहुत जल्द। सारी निराशाओं का जो तुम्हारा कारण है, जो परेशानी है ना, उन सबको अलग कर दूंगा मैं, बहुत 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 दूर कर दूंगा तुमसे, बहुत दूर।
और मुझे पता है मेरे बच्चे कि तुम ना जैसे जैसे मेरे भक्ति की ओर बढ़ रहे हो ना, जैसे जैसे तुम्हारे कदम, तुम्हारा विश्वास, तुम्हारा भरोसा, ये सब मेरी ओर बढ़ रहा है ना, वैसे वैसे कुछ लोगों की नज़रें तुम्हारे लिए बहुत अलग सी हो गई हैं। वो तो ऐसा देखते हैं कि जैसे तुमने कोई पाप कर दिया हो, जैसे कि कोई गलती कर दी हो, मुझे अपनाकर मेरा नाम लेकर। वो क्या है ना मेरे बच्चे, उनके सर पर ना, उनके बुद्धि पर पत्थर पड़े हुए हैं। जब उन्हें ये जो उनके आगे जो अंधेरा है ना, जब ये छटेगा ना, जब उजाले में वो आएँगे, जब उनके अशुभ कर्म समाप्त होंगे, तब उन्हें जाकर समझ में आएगा कि तुमने क्या किया है, तुमने किसे अपनाया है, तुमने इस ब्रह्मांड नायक को अपनाया है। वो नहीं समझ पा रहे इस बारे में, अभी ना वो अंधकार में है। और कुछ ऐसे बच्चे जो होते हैं ना, वो अंधकार में होते हैं मेरे बच्चे, और दूसरों को वो गलत समझते हैं। जो मेरे बच्चे होते हैं ना, वो उन्हें हमेशा गलत समझते हैं। उन्हें लगता है जो ये ज़िंदगी है ना, शौक मौज वाली, ये बहुत अच्छी ज़िंदगी है। लेकिन वो नहीं जानते कि अपने आप को ना वो खाई में ढकेल रहे हैं मेरे बच्चे। और सुनो, तुम्हें ना किसी वाद विवाद का हिस्सा नहीं बनना है। सुन रहे हो ना तुम? किसी भी वाद विवाद का हिस्सा तुम्हें बिल्कुल नहीं बनना। तुम्हें दूर रहना है वाद विवाद से। और जहाँ पर तुम्हें लगे ना कि लड़ाई है, झगड़ा है, कुछ बात है, तो वहाँ पर तुम्हें बिल्कुल भी अपनी कोई टिप्पणी कुछ नहीं बोलना। जब तक सामने वाला तुमसे ना बोलने को कहे, ना सुलझाने को कहे, तो कुछ नहीं कहोगे तुम अपनी तरफ से, बिल्कुल दूर हटे रहोगे। मैं नहीं चाहता कि तुम किसी वाद विवाद में पड़ो और तुम्हारा दिमाग खराब हो, मैं बिल्कुल नहीं चाहता। क्योंकि क्या है ना, जब तुम्हारा मन और दिमाग खराब हो जाता है ना, तब तुम ना सारे काम करना छोड़ देते हो। तुम्हारा किसी भी काम में मन नहीं लगता। तुम्हारे दिमाग में बस वही बातें बार बार चलती हैं कि उसने तुमसे ऐसा क्यों कह दिया, क्यों कह दिया, बस वही चीज़ें तुम्हारे मन में बार बार घर कर जाती हैं। तो वो चीज़ें ना तुम्हें तकलीफ़ देती हैं। तो मैं नहीं चाहता कि तुम किसी वाद विवाद में पड़ो और अपने आप को परेशान करो, अपने काम को इधर से उधर कर दो। मैं नहीं चाहता, क्योंकि तुम्हारा काम ना बहुत ज़रूरी है मेरे बच्चे। और सुनो, मुझे पता है कि मेरे बच्चे किसी यात्रा से आए हैं और उनको ना बहुत ज़्यादा थकावट हो रही है, बहुत ज़्यादा। तो सुनो, तुम ना मेरी उदी ले लो और उदी लेकर मेरे बच्चे आराम से गर्मा गर्म चाय पियो मेरे बच्चे, अदरक वाली चाय पियो, साथ में मेरी उदी लो और ना आराम करो। क्योंकि ना तुम थकावट से बहुत ज़्यादा गिर गए हो, चलना फिरना भागना दौड़ना ये सब लगा रहा और तुम मानसिक तौर पर भी ना थोड़े परेशान थे, मुझे पता है, क्योंकि तुम्हारे पास बहुत सारे चीज़ें भी ऐसी आ गई थी जिनका सामना तुम्हें करना पड़ रहा था, मुझे पता है। तुम बार बार मुझे याद कर रहे थे, बार बार मुझे पुकार रहे थे और उसी वक्त मैं बार बार तुम्हारे पास आकर ना तुम्हारी समस्या का हल निकाल रहा था। तुम्हें लग रहा था ना ये कैसे कैसे हो रहा है, तो मैं वहीं था और मैं तुम्हें सारी समस्या को हल करके ना वहाँ से धीरे धीरे वहाँ से निकाल रहा था। और सुरक्षा करना तो मेरा काम है ना तुम्हारी मेरे बच्चे। जब तुम मेरे बच्चे बन चुके हो तो तुम्हारी सुरक्षा मेरी है ना। फिर खुश रहो। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।